एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel Khud karke dekhen में। तो आज ये टोपी बनानी बताऊंगी आपको। ये देखिए, ये टोपी मैंने बनाई है। तो चलिए देखते हैं ये टोपी मैंने कैसे बनाई। शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये मैंने टोपी बनाने के लिए फंदे डाले हैं, बासठ फंदे मैंने डाले हैं, सिक्सटी टू। तो चलिए अभी देखते हैं ये टोपी कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम ये एक पूरी सीधी silai बुन लेंगे और दूसरी silai में हम डिज़ाइन डालना शुरू करेंगे। तो सीधी silai कैसे बुनेंगे, इसमें हम पहला फंदा भी बुनेंगे और ये ऐसे इस तरह से ये पूरी silai हम उतार लेंगे सीधी। ये मैंने दो silai बुन ली हैं। अभी क्या करेंगे, पहले हम बॉर्डर बनाएंगे टोपी का। तो ये एक फंदा बिना बुना उतारेंगे, क्योंकि silai सीधी है हमारी, तो सीधी तरफ से उतारेंगे इसको और धागे को आगे करके। और ये हम बनाएंगे आठ फंदे बॉर्डर के लिए। ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। इसके बाद हम ये दो फंदे वाला डिजाइन बनाएंगे। तो ये देखिए दो फंदे हैं ये, तो ये इधर वाला फंदा हम पहले बनाएंगे और आगे वाला बाद में बनाएंगे। इसको ऐसे थोड़ा सा लूज कर लें और इस तरह से इसको बनाएं सीधे में, इस तरह से बनाएंगे ये देखिए। और अब दोनों को एक साथ ऐसे निकाल देंगे। और ये हर silai में ऐसे ही बुनना है, उल्टी silai में इसको उल्टा बना लेंगे। अभी हम क्या करेंगे, दो फंदे उल्टा उतारेंगे, एक और ये दो। अभी जो हमें चोटी वाला डिजाइन बनाना है उसके लिए हम आठ फंदे सीधे उतारेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। इसको आप चाहें तो छः फंदे का भी बना सकते हैं, उसमें थोड़ा डिजाइन छोटा बन जाएगा। अभी दो फंदे फिर से उल्टे लेंगे और आठ फंदे फिर से सीधे लेंगे, क्योंकि ये हमारे केबल भी बोल सकते हैं इसको आप, या चोटी। तीन डिजाइन बनेंगे तो उसके लिए हमें तीन बार लेना है, दो और ये तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। तो ये आठ आठ फंदे हमको तीन बार लेने हैं और हर बार आठ फंदे के बाद दो फंदे उल्टे लेंगे।
एक और ये दो उल्टे हो गए हैं हमारे। तो ये देखिए, एक दो बार हो गए हैं, ये एक बार और ले लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने ये तीन जगह आठ आठ फंदे बुन दिए हैं। ये बॉर्डर के हैं, ये दो फंदे का डिज़ाइन है, आठ सीधे, दो उल्टे, आठ सीधे, दो उल्टे और आठ सीधे, दो उल्टे। अभी जो हमने दो फंदे वाला डिज़ाइन पीछे बनाया था, वो इधर भी बनाएंगे, तो ये भी वैसे ही बना लेंगे। पहले ये आगे वाला फंदा हम पहले बुन लेंगे और ये पहले वाला बाद में बुन देंगे और फिर इनको एक साथ निकाल देंगे। और अब हमारे जितने भी ये फंदे बच गए हैं ये वाले लास्ट में, इनको सबको हम इस तरह से उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए, इस तरह से इनको सबको हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये देखिए, ये उल्टा उल्टा बुन लिया है पूरा, जितने फंदे बचे। अभी हम क्या करेंगे, जो ये लास्ट वाले फंदे जितने हमारे डिजाइन के आगे बचे हुए हैं, इन सबको हम उल्टा ही बुनेंगे। तो ये इस तरह से पहला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे और फिर इन सबको उल्टा बुन लेंगे। जो डिजाइन के पास हमारे दो फंदे हैं उनको हम सीधा बुन लेंगे, ताकि डिजाइन हमारा जो दो फंदे वाला है वो उभर के आएगा। तो उसके पास वाले जो दो फंदे हैं उनको बुनेंगे सीधा। ये देखिए, इसको धागे को इधर करेंगे और ये दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। और जो डिजाइन वाले हैं दो फंदे, उनको उल्टा बुनेंगे। फिर से ये जो उधर हमने दो दो फंदे सीधे लिए थे, सॉरी उल्टे लिए थे, उनको उल्टे में सीधा बुनेंगे। और जो आठ फंदे हमने केबल वाले डिजाइन वाले जो लिए हैं, इनको हम उल्टा बुन लेंगे। तो उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा ऐसे ही बुनते जाएंगे इस तरह से। ये देखिए, ये हमारे हो गए हैं आठ। और अभी जो दो फंदे हैं बीच में, इनको सीधा बुन लेंगे। इस तरह से ही बुनते जाएंगे। ये बॉर्डर वाले जो आठ फंदे हैं ये दोनों तरफ उल्टे उल्टे ही उतरेंगे इस तरह से। बॉर्डर और डिज़ाइन आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बॉर्डर बनाया है आठ फंदे का, तो आप सात फंदे का, पाँच फंदे का, छः फंदे का, जितना आपको पसंद है चौड़ा बॉर्डर उतना बना सकते हैं। पहला फंदा हर बार बिना बुना ले लें। और फिर से ये अब हम सीधी silai उतारेंगे। देखिए, तो इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। पहले हम बॉर्डर के फंदे उतार लेंगे उल्टे उल्टे इस तरह से।
और इसके बाद जो हमारा दो फंदे वाला डिज़ाइन है ये ये हर silai में बनेगा। धागा पीछे किया और सेम उसी तरह से आगे वाला फंदा हम पहले बुनेंगे और ये ये वाला फंदा हम बाद में बुनेंगे और निकालेंगे दोनों को एक साथ और फिर से ये दो फंदे उल्टे। और अब हम मोड़ेंगे चोटी या केबल, जो भी आप बोलें। मैं ज़्यादातर चोटी ही बोलती हूँ, वैसे डिज़ाइन का नाम केबल वाला डिज़ाइन है। तो अभी हम क्या करेंगे देखिए, ये जो फंदे हैं आठ, इनको इस silai से हम ऐसे निकाल देंगे बाहर। और ये आप सावधानी से कीजिएगा, अगर एक भी फंदा छूट गया तो आपका डिज़ाइन हो जाएगा ख़राब। ये देखिए इस तरह से निकाल के और इधर वाले फंदे इधर डाल लेंगे और ये इधर वाले पहले आप इस silai में उतार लें। इस तरह से ध्यान से, छूटना नहीं चाहिए एक भी। ये देखिए, और इसको पलट के फिर इसमें डाल ले, इसमें डाल लीजिए ऐसे वापस। आप डिज़ाइन अपने हिसाब से कोई भी बना सकते हैं टोपी में, ज़रूरी नहीं है कि यही डिज़ाइन बनाना है। अगर आपको कोई और डिज़ाइन आता है और आपको पसंद है तो वो भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए अभी इनको हम जो आठ फंदे हमने ये अल्टा पल्टी किए हैं इनको बना लेंगे सीधे इस तरह से। थोड़ा पहली silai में थोड़ा सा टाइट बुनेंगे ये। ये देखिए इस तरह से हम सीधे करेंगे और फिर उल्टे पे उल्टा बना के दो फंदे और आगे वाले केबल मोड़ेंगे इस तरह से बना के। अब हम तीनों केबल मोड़ लेंगे और अगर मेरी लैंग्वेज में कहें तो तीनों चोटी बना लेंगे। दो फंदे उल्टे बनाए और ये एक और मैं आपको पलट के दिखा देती हूँ। ये देखिए ये आठों फंदे हम निकाल देंगे ऐसे और फिर ये इधर वाले इस silai में डाल लेंगे इस ऐसे और इधर वाले इस वाली silai में डाल के और फिर उसमें उतार देंगे।
बिल्कुल इजी है, बस थोड़ी सी सावधानी बरतनी है कि फंदे छूट ना जाए कोई फंदा, तो उससे डिज़ाइन भी ख़राब हो जाएगा और जो हम बना रहे हैं टोपी या स्वेटर पल्ला जो भी, वो भी ख़राब हो जाएगा। फिर उठाएंगे बाद में तो वो बात नहीं रहती है। तो ये देखिए फिर इनको हम अब वैसे ही सीधे बना लेंगे और ऐसे ही तीनों चोट, चोटी हम बना लेंगे। तो ये देखिए ये तीनों केबल मैंने मोड़ ली हैं। अभी धागा आगे करके दो फंदे वापस उल्टे उतारेंगे ये, और ये दो फंदे वाला डिजाइन बनाएंगे। ये सेम हर सिलाई में ऐसे ही बुनेगा, बनाया जाएगा, आगे वाला पहले और ये पहले वाला बाद में। इसको ऐसे उतारेंगे, फिर से ये सारे फंदे उल्टे बनाएंगे। और अभी इसमें क्या करेंगे, ये पूरी सिलाई आगे तक नहीं जाएगी, जो हमारे ये उल्टे उल्टे बचे हुए हैं फंदे, इनमें हम कुछ फंदे पीछे छोड़ देंगे। तो एक दो तीन, ये छह फंदे मैं छोड़ देती हूँ बिना बुने। ये देखिए ये छह मैंने छोड़ दिए हैं। अभी धागा पीछे करेंगे और सिलाई को यहीं से मोड़ लेंगे वापस। ये पहले वाला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे और फिर इसको टाइट रखेंगे, लूज नहीं छोड़ेंगे। और ये सिलाई फिर उतारेंगे वैसे ही, उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा। एक दो सिलाई उतरने के बाद खुद ही समझ आ जाएगा कि उल्टा कहाँ सीधा कहाँ। ये देखिए ये दो फंदे सीधे और ये दो फंदे उल्टे डिजाइन वाले। केबल वाले फंदे सीधे जाएंगे, ये दो फंदे फिर से सीधे, सॉरी केबल वाले उल्टे जाएंगे उल्टी सिलाई में। ये आठ फंदे हमारे उल्टे जाएंगे, जो बीच में दो दो उल्टे लिए हैं वो सीधे जाएंगे। तो ऐसे ही पूरी सिलाई उतार लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये उल्टी सिलाई निकालने के बाद सीधी सिलाई में बॉर्डर पे दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनेगा। और ये दो डिजाइन, सॉरी दो फंदे वाला डिजाइन ये हर सिलाई में बनेगा।
और उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा। इसका मेन जो है वो लास्ट में जो उल्टे उल्टे फंदे बचे हुए हैं हमारे, उसका है डिज़ाइन केबल मोड़नी मैं आपको एक बार और दिखा दूंगी। ये पांचवी या सातवीं सिलाई पे आप मोड़ सकते हैं इसको। तो आगे का मैं अभी दिखाऊंगी आपको। पिछली बार हमने ये छः फंदे छोड़ के बीच में से सिलाई मोड़ दी थी और अब की बार हम ये पूरी उतार देंगे। इसको हम ऐसे ही बनाएंगे, हर बार एक बार बीच में से ले लेंगे कहीं से और एक बार पूरा उतारेंगे। ये देखिए पिछली बार हमने यहाँ से ली थी और अभी हम पूरा उतारेंगे। ये ध्यान रखना है जहाँ से हम बीच में से मोड़ते हैं सिलाई को वापस, उस जगह पे धागा टाइट रखना है। अगर धागा लूज रह गया तो बीच में होल हो जाएगा। अब ये उल्टी सिलाई जाएगी सिंपल, उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा। तो ये देखिए इस तरह से ये डिजाइन डिजाइन पे डिजाइन बनता जाएगा। और इसका मेन जो गोलाई वाला पार्ट है वो यहाँ से बनेगा। इसको एक सिलाई में हम पूरा बनाएंगे, एक में बीच से ही लोट चलेंगे। पीछे वाली सिलाई में हमने छः फंदे छोड़ दिए थे और इस बार हम आठ फंदे छोड़ देंगे। कभी चार छोड़ देंगे, कभी छः, कभी आठ, और ऐसे ही हम इसको बनाएंगे। एक बार पूरा बना देंगे और एक बार बीच से ही लोट चलेंगे। चार या छः फंदे या आठ फंदे, एक दो तीन चार। अब के बार मैं ये आठ छोड़ रही हूँ। धागा इधर घुमाएंगे और इधर से वापस लौट चलेंगे। एक चीज़ का बस ध्यान रखना है आपको कि ये फंदा लूज ना छोड़ना कभी भी, नहीं तो बीच में होल हो जाएगा। इसको टाइट रखना और ये ऐसे बनाओ, उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा बनाते जाओ। तो अभी मैं ये पूरा कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ, दोबारा दिखाऊंगी आपको। पांचवी सिलाई पे ये दोबारा से मैंने केबल मोड़ दी है। तो हर पांचवी सिलाई में आप अपने हिसाब से इसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं। अगर आपको ये डिजाइन बड़ा करना है तो सातवीं सिलाई पे आप केबल मोड़ लीजिए और ये इस तरह से बनाते जाइए हर एक सिलाई में। तो ये देखिए ये हो गई है हमारी कैप पूरी। अभी इसमें ये लास्ट एक डिजाइन रह गया है मोड़ना। ये मैंने पांच सिलाई पे पहला वाला डिजाइन मोड़ा था, ये मेरे को कुछ छोटा लगा, फिर आगे मैंने सात सिलाई पे किया है। तो ये देखिए आप अपने हिसाब से करना। और जो बना बिना बनाया हुआ एक फंदा उतार रही थी मैं, ये देखिए कितनी सुंदर चोटी सी बन गई है। तो अभी जब ये ऐसे नीचे आएगा तो दिखने में सुंदर लगेगा। ये इसलिए बिना बुना उतारा था मैंने। और ये मैंने आठ फंदे का बॉर्डर बनाया था, इसको भी मैंने चेंज कर दिया। छः फंदे का रह गया ये। छः फंदे ये उल्टे उल्टे दोनों तरफ, और ये दो फंदे डिजाइन के जो साथ वाले हैं ये मैंने उल्टी सिलाई में सीधे कर दिए ताकि ये डिजाइन हमारा उभर के आए। तो ये देखिए, ये लास्ट में ये मैंने डिजाइन मोड़ दिया है इस तरह से, और ये लास्ट एक है, ये एक और आपको मोड़ के दिखा देती हूँ मैं लास्ट में। आप ऐसे भी मोड़ सकते हैं। चार फंदे आप पहले ही सिलाई में उतार लीजिए और ये चार निकाल दीजिए ऐसे। फिर ये चार फंदे पीछे से इसमें से इसमें उतार दीजिए इस तरह से, और फिर ये चार फंदे उठा के इसमें ले लीजिए और फिर उसमें से उसमें उतार दीजिए। ये देखिए इस तरह से करके, और ये ऐसे उतार दीजिए ऐसे। तो ये मेरे को थोड़ा इजी लगा, इसलिए लास्ट में मैंने आपको दिखा दिया। और फिर इसको बना लीजिए सिंपली। तो ये डिज़ाइन बनाने के बाद मैंने तीन सिलाई निकाल ली हैं और अभी हमारी ये हो गई है तैयार टोपी। तो देखिए इसका मैं आपको नाप लेके दिखा देती हूँ। आप जिसके भी साइज़ की ये टोपी बना रहे हैं उसके सर की गोलाई नाप लें और उसी हिसाब से फिर इसको आप मेजरमेंट ले लें इसकी। तो ये देखिए, ये पौने उन्नीस इंच है। मैंने बीस इंच नाप लिया था, तो सवा इंच मैंने छोटी रखी है क्योंकि अभी ऊन नहीं है तो थोड़ा ये ऐसे खिंच के बड़ी भी होएगी। अभी हम क्या करेंगे, अभी इसको ऐसे सिलाई करना है, ऐसे जोड़ना है हमको। तो इसको हम पूरे फंदे दो का एक दो का एक करते हुए बंद करके सुई से भी हम इसकी सिलाई कर सकते हैं। लेकिन अगर हम सुई से सिलाई करेंगे तो ये जो हमारा पोर्शन है ये वाला थोड़ा सा मोटा हो जाएगा। तो इसको हम सिलाई से ही बंद करेंगे। उसके लिए हमें क्या करना है, ये मैंने बारह नंबर की सिलाई ली है, पूरी टोपी मैंने दस नंबर से बुनी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमने स्टार्टिंग में फंदे डाले थे वहीं से जो हमारी ये चेन बनी हुई है, यहाँ से हम जितने फंदे हमने डाले थे उतने ही फंदे उठाएंगे। तो ये देखिए स्टार्टिंग से ये उठाएंगे हम इस तरह से, जो ये एक चेन सी बनी हुई है इसमें से ऐसे ऐसे फंदे उठा लेंगे।
पूरे ये जितने हमारे फंदे थे उतने ही फंदे हम इसमें उठा लेंगे इस तरह से एक एक करके। सिक्सटी टू हमारे फंदे थे तो ये सिक्सटी टू ही ऐसे उठाएंगे। ये देखिए इस तरह से उठा लेंगे एक एक करके। तो मैं ये पूरे उठा लेती हूँ। ये देखिए ये मैंने पूरे फंदे उठा लिए हैं, पूरे सिक्सटी टू हैं ये। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो सीधा वाला भाग है इसको अंदर रखेंगे और दोनों सिलाइयों को ऐसे पकड़ेंगे और एक तीसरी silai में इनको हम उतार लेंगे। तो जो हमने फंदे उठाए हैं वो हल्के से टाइट रहेंगे इससे, जो ये बने हुए हैं हमारे, तो कोई बात नहीं, वो हो जाएंगे ठीक। एक फंदा पीछे वाली silai से लेंगे, एक आगे वाली से, बनाएंगे नहीं, बस ऐसे उतार लेंगे, एक इधर से और एक इधर से, इसको टाइट कर दें खींच के, एक इधर से एक इधर से लेते हुए पूरे फंदे हम उतार लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सारे फंदे एक ही silai में डाल लिए हैं। और ये मैंने गले वाली silai ली थी, इधर से मैंने फंदे डाले थे, तो अब इधर से ही इसको बंद करेंगे ऊपर से। अगर आप सिंपल silai से फंदे करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, इधर से भी बंद कर सकते हैं। ये वाला धागा, इसमें धागा जोड़ के फिर भी हम बंद कर सकते हैं। तो अभी मैंने ये गले वाली ली थी तो इसमें दोनों तरफ मुंह होता है, तो इसको अब हम इधर से ही बंद करेंगे। ये देखिए हम तीन फंदे लेंगे, पहला फंदा उधर वाला है, दूसरा इधर वाला है, तीसरा उधर वाला है। तो हम तीन फंदे एक बार में इस तरह से बनाएंगे। ये देखिए एक साथ बना लेंगे, हर बार तीन फंदे बनाएंगे। आप चाहे तो दो भी बना सकते हैं। इस तरह से तीन फंदे बनाएंगे। जो पहले हमने फंदा बनाया है इसको वापस इसमें डालेंगे और फिर तीन फंदे लेंगे, दो इधर से और एक ये इधर वाला। हर बार ऐसे ही लेंगे, ऐसे। आप चाहें तो ऐसे भी ले सकते हैं एक एक, उसमें टाइम भी थोड़ा ज़्यादा लग जाएगा। तीन ले लें तो अच्छा है, एक ये वाला, दो इधर से, ऐसे करके और पूरी silai में ऐसे बनाते जाएंगे। और इस वाले धागे को ना ज़्यादा टाइट रखेंगे ना ज़्यादा लूज रखेंगे, नॉर्मल रखेंगे। अगर आपने टाइट रख दिया तो जो हमारा ज्वाइंट है वो, सॉरी ये भूल गई मैं, जो ज्वाइंट है वो थोड़ा टाइट होके खिंचेगा, लूज रख देंगे तो ढीला ढीला रहेगा। तो ये देखिए ये इस तरह से ये देखिए, ये बंद हो जाएगा ऐसे अंदर की तरफ से, पता भी नहीं चलेगा जॉइंट कहाँ पे है। तो चलिए इसको पूरी silai को हम ऐसे ही ले लेते हैं, तीन तीन फंदे लेके, और इसको बंद कर लेते हैं। तो ये पूरा ऐसे मैंने बंद कर दिया है। देखिए ये लास्ट एक बचा हुआ है, इसको कर लेते हैं अभी। ये पूरा बंद हो गया है। अभी इसके अंदर से ये या तो आप उनको काट के ले लें या गोले को ही निकाल लें ऐसे, इस फंदे को बड़ा करके, और इसको करेंगे ऐसे टाइट। ये टाइट करके, और ये जो हमारा फंदा है, सॉरी ये धागा है, फंदा डालते समय जो बचा था, इनको दोनों को इसे बांध के और ये पक्का कर देंगे ताकि खुले ना, इस तरह से। और इस ऊन को हम ऐसे काट देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारी silai हो गई है कंप्लीट। ये उल्टी तरफ से है और ये सीधी तरफ से है। देखिए अभी हमको ये ऊपर वाला हिस्सा बंद करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सुई में डबल धागा डाल लेंगे, या जो ये वाला धागा है इसके साथ आप ज्वाइंट कर सकते हैं या इसको ऐसे ही रख सकते हैं। ये धागा हम सुई में डाल लेते हैं। ये मैंने डबल धागा डाल लिया सुई में। अभी हमको क्या करना है, ये जो चेन बनी हुई है हमारी, जो शुरू में और लास्ट में बनाते हुए हमने फंदा बिना बुना उतारा था, उसकी वजह से देखिए चेन कितनी अच्छी बनी हुई है। तो इसको हम अंदर वाली साइड से ऐसे फंदे उठाएंगे इसमें। ये देखिए अंदर वाली साइड से उठाएंगे ऐसे ऐसे, पूरे ये फंदे उठा लेंगे इस तरह से, सुई से उठाएंगे ये, ये पूरे फंदे उठा लेते हैं एक बार। तो ये देखिए ये फंदे उठा के इस तरह से धागा खींच लिया इसमें। और यहाँ लास्ट में आने के बाद, क्योंकि ये ज्वाइंट मिलाना ज़रूरी है, तो इधर से हम फंदे हमने पूरे उठा लिए, इधर से एक्स्ट्रा उठाएंगे अभी, और लास्ट तक जो शुरू में जो उठाया था फंदा वहाँ एक बार फिर से उठा लेंगे दोबारा उसी में, ताकि ये ज्वाइंट मिल जाए हमारा। इस तरह से ये देखिए, और इसमें से ये ऐसे निकाल देंगे सुई। अभी हमको क्या करना है, इसको हमको करना है टाइट ऐसे खींच के।
इसको बिल्कुल टाइट करना है। इस धागे को खींच लेते हैं, इसके साथ ज्वाइंट कर देंगे या इसमें नोट लगा देंगे मोटी सी। तो ये देखिए इधर से मैंने ये नोट लगा दी है। अभी हम इसको टाइट खींच लेंगे ऐसे और ये होल बंद करना है बिल्कुल। ये देखिए अभी इसमें दो तीन बार ऐसे निकाल देंगे सुई दोनों तरफ से, ताकि ये जो हमारा ऊपर छोटा सा होल बना है ये पूरा बंद हो जाए। ये हमारा बंद हो गया है बिल्कुल। अभी इसमें दो तीन बार इसमें से निकाल के ऐसे और इसको खींच के टाइट और इस तरह से नोट लगा के और एक्स्ट्रा उनको हम काट देंगे। और ये टोपी हो गई है तैयार हमारी इस तरह से। ये देखिए, आप चाहें तो इसके ऊपर कोई फ्लावर बना के लगा सकते हैं। ये देखिए, तो ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये टोपी आपको कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।